Geyser, हम सभी के घर में एक Geyser होता है इस तरीके से, जहाँ पर पानी इस तरीके से आता है, ठंडा पानी आता है और गर्म पानी निकलता है। और इसमें साथ में एक और चीज़ कि यहाँ पर कुछ इलेक्ट्रिसिटी हमें देनी होती है और इलेक्ट्रिसिटी की जब हम बात करते हैं तो इसकी कुछ पावर होती है, जैसे कि टू किलो वाट का Geyser है या वन किलो वाट का Geyser है, उसकी कुछ पावर रीडिंग होती है। अब यहाँ पर हमें एक समझने की ज़रूरत है कि यहाँ पर हम दो चीज़ें ऑब्जर्व करते हैं। पहली चीज़ क्या ऑब्जर्व करते हैं कि मान लो मैंने Geyser को चालू रखा हुआ है और नल को मैक्सिमम जितना खोल सकता था उतना खोल दिया, तो मास फ्लो रेट बढ़ जाती है, ज़्यादा पानी नीचे आता है। लेकिन ज़्यादा पानी अगर नीचे आएगा तो उसका टेम्परेचर में उतना राइज नहीं हो पाता है। तो हम क्या देखते हैं यहाँ पर कि हमारे पास जो डेल्टा टी है, delta T is change in temperature is proportional to one upon flow rate, है ना। अगर नल आप कम खोलोगे, धीरे धीरे पानी आएगा तो ज़्यादा गर्म होके आता है। दूसरी चीज़ हम क्या ऑब्जर्व करते हैं कि जितनी ज़्यादा पावर कैपेसिटी का हमारे पास Geyser होगा उतना ही ज़्यादा टेम्परेचर राइज होगा। तो हम ये भी देख लेंगे delta T is proportional to power. अब देखते हैं कि ये इक्वेशन आई कैसे। तो हमारे पास हम Q is equal to M S delta T ये जानते हैं। यहाँ पर अब दो केसेस हो सकते हैं हमारे पास, एक हो जाएगा जिसको हम बोलते हैं कंटिन्यूअस heating. Heating अब कंटिन्यूअस heating क्या, heating तो हमेशा ही कंटिन्यूअस होती है। तो देखो heating हमेशा कंटिन्यूअस होती है, लेकिन उसके अंदर जो पानी आ रहा है वो भी कंटिन्यूअसली आ रहा है और इस तरफ कंटिन्यूअसली निकल रहा है। तो इस केस में हम समझते हैं कि यहाँ पर जो चेंज इन टेम्परेचर होता है वो एक्चुअली कांस्टेंट होता है। मान लो यहाँ पर इनलेट टेम्परेचर है फाइव डिग्री सेल्सियस और ये Geyser की जो भी पावर कैपेसिटी है और वो आए जा रहा है आए जा रहा है किसी मास फ्लो रेट पे, तो यहाँ जो हमारा आउटलेट टेम्परेचर होगा ना वो मान लो आ रहा है बीस डिग्री सेल्सियस में, तो change in temperature actually fifteen degree Celsius का है और वो कितनी भी देर Geyser को चालू रखो वो कांस्टेंट रहने वाला है। तो यहाँ पर हम समझते हैं delta T is equal to constant, correct, unless कुछ घुमा फिरा करके आपके लिए क्वेश्चन बना दिया। यहाँ पर हमारी इक्वेशन क्या हो जाएगी, देखो किसी छोटे से टाइम इंटरवल dt में हम बोल देंगे power into D T is equal to mass into specific heat capacity into change in temperature. अब देखो यहाँ पर जो चेंज इन टेम्परेचर है वो एक्चुअली छोटी सी वैल्यू नहीं है, वो हो गई ऐसे दस डिग्री सेल्सियस या हंड्रेड डिग्री सेल्सियस या बीस डिग्री सेल्सियस, है ना। जबकि यहाँ पर dt टाइम में जो छोटी इस तरफ यूनिट होगी वो एक्चुअली मास होगा, यहाँ से थोड़ा सा मास घुसेगा डी डी टी टाइम में, उसको हम क्या बोलेंगे डी एम। यहाँ से थोड़ा सा मास निकलेगा डी टी टाइम में, उसको हम बोलेंगे डी एम। तो यहाँ पर जो हमारी इक्वेशन हो जाएगी वो एक्चुअली हो जाती है D M S D T. तो यहाँ पे हमारे पास power is equal to D M upon D T into S into delta T, ये हमारे पास फाइनल इक्वेशन आ जाती है। दूसरा केस क्या हो सकता है, Geyser Geyser नहीं कहलाएगा, फिर वो हमारा जो रॉड हो जाता है, एक क्या होता है, एक बाल्टी होती है उसके अंदर हम रॉड लगा देते हैं, वहाँ पर उसको हम बोलते हैं बैच हीटिंग।
Batch heating. Batch heating का एग्जाम्पल हो गया हमारी इमर्जन रॉड, इस तरीके से जो रॉड होती है ऐसी, है ना। इसमें हमारे पास पानी का एक बैच है, कहते हैं कि इतना सा पानी है, इसी को गर्म करते रहो। यहाँ पर पानी कंटिन्यूसली आ रहा था, कंटिन्यूसली जा रहा था, है ना, तो ये बैच हीटिंग है। यहाँ पर भी देखो किसी भी टाइम में P और हमारे पास delta T time will be Q, और यही Q क्या हो जाएगी, M S डेल्टा T। अब यहाँ पर समझो समय बढ़ता जाएगा, रॉड को चालू करके छोड़ दो, जितना ज़्यादा देर तक गर्म रहेगा उतना ज़्यादा पानी गर्म हो जाता है, है ना। वहाँ पर मास फिक्स होता है, बाल्टी में जितना भी मास है वो तो उतना का उतना ही है। तो ये यहाँ पर हमारे पास हम बोल सकते हैं power is equal to M S delta T divided by delta T. या फिर इस तरह के क्वेश्चंस हम ऑलरेडी कैलोरीमीटर में बहुत सारे कर चुके हैं। तो स्पेशल क्वेश्चन कैसे बनाया जा सकता है, इसी में अभी तो हम खाली पानी गर्म कर रहे थे, एक काम करते हैं फेज चेंज करवा देते हैं और एक क्वेश्चन देखते हैं। How much water at 50 degree Celsius can be evaporated by a 5 kilowatt heater per second? तो यहाँ पर हमारे पास एक इस तरीके से हीटर होगा और उसकी पावर है 5 किलोवाट और यहाँ पर कुछ पानी है जो कि है 50 डिग्री सेल्सियस पे। तो इस तरीके का क्वेश्चन ये है नहीं, है ना। इसमें क्या होगा कि यहाँ पर पानी पूरा का पूरा पहले गर्म होगा और स्टार्टिंग में कोई भी पानी इवेपोरेट नहीं हो रहा होगा, फिर उसके बाद अचानक से पानी इवेपोरेट होने लग जाएगा। तो ये थोड़ा गलत टाइप का मैंने डायग्राम बनाया। इसका एक्चुअल डायग्राम कैसा होगा, हमारे पास यहाँ पर एक इस तरीके से पाइप है, यहाँ से अंदर घुसता है 50 डिग्री सेल्सियस पे वाटर और दूसरी तरफ निकलती है हमारे पास स्टीम, और यहाँ पर इस तरीके से एक हीटिंग कॉइल इसमें लपेटी हुई है, है ना, और इसकी जो पावर है वो है 5 किलो वाट। तो आपको क्या अज्यूम करना है, या तो आप डी टी टाइम में मान लो या एक सेकंड के लिए भी आप कैलकुलेशन कर सकते हो। यहाँ से in one second, in one second या फिर इन डी टी टाइम ही कर लो, जो भी आपको मर्जी लगे डी टी टाइम। यहाँ से छोटा सा मास गया होगा जो होगा डी एम, वो पहले 50 डिग्री सेल्सियस से 100 डिग्री सेल्सियस गया, फिर उसके बाद लेटेंट heat लेके वो स्टीम में भी बदल गया जो कि है 100 डिग्री सेल्सियस पे, 100 डिग्री सेल्सियस। कैसे कैलकुलेशन होगी, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो।
इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है 20 ग्राम पर सेकेंड। कैसे आया, सॉल्व कर लेते हैं। देखो हमने इन डी टी टाइम हमारे पास मान लो D M mass gets evaporated, तो हमारे पास इक्वेशन क्या हो जाएगी, हमें जितनी एनर्जी मिली है वो कितनी है, पावर इंटू डी टी। ये एनर्जी कहाँ कहाँ यूज़ होगी, पहले भी इसका 50 डिग्री से टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो हम लिख देंगे D M into specific heat capacity into delta T plus इसी छोटे से मास को हमें फिर इवेपोरेट भी कर देना है, तो लेटेंट heat ऑफ यहाँ पर इवेपोरेशन, वेपराइजेशन हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। वैल्यूज़ रखने की कोशिश करते हैं सारी की सारी। देखो हमें कुछ वैल्यूज़ ये जो याद हैं एल वी और एस, ये कैलोरी में याद है, सबको ऐसा यूनिट में लेके आएंगे। तो पावर की वैल्यू है five thousand into D T is equal to D M हमने कॉमन निकाल लिया। Specific heat capacity of water in SI unit four two zero zero joule per kilogram degree Celsius. Delta T कहाँ से ले जाना है, 50 डिग्री सेल्सियस से 100 तक लेके जाना पड़ेगा, तो ये वैल्यू आ जाएगी मल्टीप्लाइड बाई 50 प्लस डी एम तो बाहर निकल गया है कॉमन, एल वी हमारे पास कितनी होती है 540 कैलोरीज पर ग्राम होता है, तो 540 कैलोरी को मैं कर दूंगा तो वो जूल में 4.2 पर ग्राम था, तो उसको किलोग्राम बनाने के लिए और मेरे को इस तरीके से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पर आप वैल्यू क्या देखते हो, आ, ये आ जाता है हमारे पास 50 डी टी, है ना, सारे के सारे डबल ज़ीरो से डबल ज़ीरो और ये डबल ज़ीरो मैंने इस तरीके से काट दिए। 50 D T is equal to D M, अंदर हमारे पास बचा है 42 इंटू फिफ्टी प्लस दूसरी तरफ हमारे पास बचता है 42 इंटू फाइव फोर्टी, फिर 42 को कॉमन निकाल दो तो हमारे पास आ जाएगा D M upon D T is equal to 50 divided by 42 multiplied by 540 plus 50, ये हो जाता है 590। अब इसको हमें सॉल्व कर लेना है, तो ये अप्रॉक्सीमेटली ये जो आंसर आएगा पहली बात तो किलोग्राम में आएगा क्योंकि हमने सारी कैलकुलेशंस ऐसा यूनिट में ली थी, और इसको अप्रॉक्सीमेटली मैं लिख सकता हूँ क्या 50 इंटू थाउजेंड, अब मैंने इसको ग्राम में कन्वर्ट कर दिया है। नीचे देखो ये आ रहा है 42 इंटू ऑलमोस्ट सिक्स हंड्रेड इसको मैं मान लूँ, और ये वैल्यू कितनी आ जाती है फोर इंटू सिक्स हंड्रेड कितना होता है, फोर इंटू सिक्स हंड्रेड होएगा टू फोर ज़ीरो ज़ीरो, लेकिन ये 42 है तो मैं इसको 2500 के आसपास मान लेता हूँ अप्रॉक्सीमेटली। यहाँ पर वैल्यू हमारी कट के आ जाती है, आ, ये आ जाता है 20 ग्राम पर सेकेंड। बहुत ही अच्छा था। आ, अब एक और चीज़ देखो, जब भी हमारे पास electrical अप्लायंसेज होते हैं उनकी कुछ एफिशिएंसी होती है। एफिशिएंसी क्या होती है, यहाँ पर 5 किलोवाट की इसकी रेटिंग है, 5 किलोवाट तो ये कंज्यूम कर रहा है, हो सकता है थोड़ी सी heat ये आसपास के एनवायरनमेंट में इस तरीके से भेज दे, तो हमें एफिशिएंसी को अगर कंसिडर करना है इस तरीके के भी बहुत सारे क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं। एक क्वेश्चन इस तरीके का भी देख लेते हैं।
A geyser rated 1.8 kilowatt is only 70% efficient. If it is used to heat 10 gram per second water stream of preheat temperature 10 degree Celsius, find the temperature of water at the geyser outlet. तो यहाँ पे डायग्राम बनाते हैं अच्छा सा। हमारे पास 1.8 किलोवाट कैपेसिटी है, एफिशिएंसी दी हुई है 0.7। हमारे पास जो इनलैंड टेम्परेचर है, प्री हीट टेम्परेचर, हीटिंग से पहले का टेम्परेचर है, वो है 10 डिग्री सेल्सियस और मास फ्लो रेट है 10 ग्राम पर सेकेंड। हमें यहाँ पर बताना है कि हमारे पास फाइनल टी फाइनल कितना आने वाला है। तो हमारे पास इक्वेशन क्या लगेगी, देखो हमारे पास फॉर्मूला है power is equal to D M upon D T, जो भी मास फ्लो रेट है, into specific heat capacity into change in temperature. अब यहाँ पर पावर की जगह हम यूज़ कर लेंगे पावर मल्टीप्लाइड बाय एफिशिएंसी। तो ये हमारे पास फॉर्मूला आ गया। ऐसा यूनिट्स में लानी है सारी की सारी वैल्यूज़। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। देखो वैल्यूज़ रखना शुरू करते हैं। एफिशिएंसी है 0.7, पावर है 1.8 किलो वाट, उसको मैं 1800 वाट बोल दूंगा, is equal to mass flow rate कितनी है, हमें दी हुई है 10 ग्राम पर सेकेंड। ये ऐसा यूनिट नहीं है तो इसको मैं लिखूंगा 0.01 kilogram per second multiplied by specific heat capacity कितनी है 4200 joule per kilogram degree Celsius and delta T हमें पता करना है। तो यहाँ से डेल्टा टी पता चल जाएगा। देखो ये इस तरीके से कट जाता है, हमारे पास आता है 180 eighty into seven divided by forty two is equal to delta T. यहाँ पर इस तरीके से 6 आ जाएगा, ये कट जाएगा 30, delta T is equal to 30 degree Celsius. T in was हमारा 10 डिग्री सेल्सियस, तो T out is equal to 30 plus 10 which is equal to 40 degree Celsius. बहुत ही आसान हमारे पास क्वेश्चन का आंसर आ गया, which is option number C. अब एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल देखते हैं। A 50 gram ice cube at 0 degree Celsius melts at 2.5 gram per second in presence of a heat source. Find the total time taken for the temperature to reach 20 degree Celsius. बहुत ही इंटरेस्टिंग सा ये सवाल हो गया। क्यों हो गया? हमारे पास यहाँ पर मान लो एक आइस रखी हुई है इस तरीके से, उसको हम लगातार heat किए जा रहे हैं ना, किसी बर्तन में होगी और इसको हम इस तरीके से heat किए जा रहे हैं, तो यानी हम यहाँ पर कुछ पावर इन दे रहे हैं। उस पावर के कारण इसकी जो मेल्टिंग की रेट है वो है 2.5 ग्राम पर सेकेंड। तो लेटेंट heat का यूज़ करके मैं पता कर सकता हूँ पावर कितनी है। और उसके बाद भी पूरी पिघल गई, इसके बाद भी हमने पावर को बंद नहीं किया, तो अब वो उसका टेम्परेचर राइज होने लगेगा। तो हमें ये बताना है कि find the total time taken, starting से लेकर के टोटल टाइम कितना लगा है। बहुत ही अच्छा सवाल है, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है 25 सेकेंड। कैसे आया देखते हैं। इस बार आप देखोगे कि हमें ऐसा यूनिट में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी या पड़ेगी, चेक कर लेते हैं। देखो हमारे पास जो पावर है उस पावर के कारण हमारी 2.5 ग्राम पर सेकेंड आइस मेल्ट हो जा रही है, है ना। तो एक सेकेंड में, in one second power into one, ये हो जाएगी हमारी heat which is equal to mass कितना पिघल गया 2.5 ग्राम, और हमारे पास लेटेंट heat कितनी होती है 80 कैलोरी पर ग्राम। तो पावर की वैल्यू कितनी आ जाती है यहाँ से 80 इंटू टू पॉइंट फाइव करोगे तो 8 इंटू ट्वेंटी फाइव यानी कि 200 कैलोरी पर सेकेंड, इतनी हमारी पावर है। ऑलराइट, इस पावर का यूज़ करना है और इस पावर का यूज़ करके मुझे ice 50 gram ice at 0 degree Celsius को 20 डिग्री सेल्सियस पे ले जाना है। बहुत ही आसान है। तो हम करेंगे power into time is equal to Q is equal to M into latent heat of fusion plus M into specific heat into delta T. सारी की सारी वैल्यू रखते हैं। पावर की वैल्यू है 200 calorie per second into time is equal to mass, यहाँ पर मैं कॉमा ले लूँगा, लेटेंट heat ऑफ फ्यूजन कितनी है 80 calorie per gram, specific heat capacity कितनी है 1 कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस, और डेल्टा टी कितना पहुंचाना है मुझे 0 डिग्री से 20 डिग्री तक, तो यहाँ पे आ जाएगा 20। यहाँ पर आप देखोगे सारे के सारे हमने कैलोरी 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 लिए हुए हैं, और जो हमारे पास मास की वैल्यू आने वाली है, मास हमने रखा नहीं है, मास भी हम 50 ग्राम अगर रख दें तो ग्राम ग्राम भी कैंसिल हो जाएंगे, हमें ऐसा यूनिट में कन्वर्जन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये हो जाता है 200 T is equal to 50 into eighty plus twenty. T की वैल्यू आ जाती है fifty into hundred divided by two hundred which is equal to, यहाँ से कट के जाएगा 25 सेकेंड, और यही हमारा आंसर है। अब एक लास्ट क्वेश्चन और देख लेते हैं।
ये क्वेश्चन भी बहुत इंटरेस्टिंग है क्योंकि इसमें heat लॉस अलग तरीके से दिखाया गया है। इस तरीके के क्वेश्चन भी हमें प्रैक्टिस करने चाहिए। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का। Water of volume two litre in a container is heated with a coil of 1 kilowatt at 27 degree Celsius. The lid of the container is open and energy dissipates at a rate of 160 joule per second. तो यहाँ पर हमारे पास देखो इस तरीके से कंटेनर है, नीचे से हम उसको heat कर रहे हैं थाउजेंड वॉट से, लेकिन उसकी एनर्जी निकल रही है 160 जूल पर सेकेंड से बाहर निकल भी जा रही है। लॉस है तो उसको 160 जूल पर सेकेंड यानी कि वो भी वॉट ही होता है। In how much time temperature will rise from 27 to 77, delta T 50 degree Celsius कब होगा? तो हमें कुछ वैल्यूज दी हैं, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाता है 500 सेकेंड और बहुत ही आसान है। इसमें देखो समझना क्या था, इसमें समझना ये था कि हमारे पास जो पानी यहाँ पे भरा हुआ है उसके लिए इफेक्टिव पावर हो जाएगी थाउजेंड माइनस वन सिक्सटी, तो power is equal to thousand minus one sixty which is equal to कितना जाता है एट फोर्टी जूल पर सेकेंड या फिर एट फोर्टी वॉट. अब हमें टाइम पता करना है, तो जो एनर्जी उसको मिली है वो हो जाएगी P into time T. This energy will be equal to M S delta T. Power हमें आ गई है एट फोर्टी जूल पर सेकेंड, सब ऐसा यूनिट में रखेंगे, multiplied by time is equal to mass कितना है टू लीटर, टू लीटर यानी कि two kilogram. Specific heat capacity होती है four two zero zero joule per K G degree Celsius और टेम्परेचर है हमारा फिफ्टी डिग्री सेल्सियस का डेल्टा टी है। वैल्यूज़ क्या क्या कटने वाली हैं हमारे पास, forty two into two eighty four हो जाता है, तो पहले तो एक ज़ीरो से ये इसका ज़ीरो काट दो, फोर्टी टू को टू इंटू फोर्टी टू से काट दो, तो T is equal to five into hundred which is equal to five hundred second. और अगर आपको और भी कैलकुलेशन करनी है तो इसका आंसर आ जाएगा eight minute twenty second which is option number C. देखो हाथ को घिस रहे हैं तो हाथ गर्म हो जाते हैं, mechanical energy heat energy में ख़त्म हो रही है, लेकिन मैं देख रहा हूँ यार हाथों में खुजली हो रही है, लगता है पैसे आने वाले हैं कहीं से। तो प्लीज़ इस क्यूआर कोड को स्कैन करो, कुछ ना कुछ डोनेट करो, सपोर्ट करो crashup को, सपोर्ट करो फ्री एजुकेशन को सभी के लिए। और ये जो वीडियो आपने देखा ये था हमारी YOLO jee सीरीज़ का, तो पूरी की पूरी सीरीज़ एब्सोल्युटली फ्री है, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। हम मिलेंगे अगले वीडियो में।